किया इंडिया ने अपनी शानदार कार कार्निवल के न्यू जनरेशन मॉडल की लॉन्च डेट अनाउंस कर दी है। kiacarnival का ये न्यू जनरेशन मॉडल भारतीय बाजार में धमाल मचाने के लिए तैयार है। कार की लॉन्चिंग से पहले ही गाड़ी को बुकिंग लेना भी शुरू किया जा रहा है। कंपनी ने इस कार की कम से कम टोकन अमाउंट के बारे में भी जानकारी शेयर कर दी है। केवल दो लाख रुपए की बुकिंग अमाउंट के साथ ही ये गाड़ी आपके लिए बुक हो सकती है। किया इंडिया कार्निवल के न्यू जनरेशन मॉडल को अगले महीने 2 अक्टूबर के दिन लॉन्च करने जा रही है। वहीं कंपनी इस कार के लिए 16 सितंबर से ही बुकिंग लेना शुरू कर देगी। किया इंडिया ने इस कार के पिछले जनरेशन मॉडल को साल 2023 में ही भारतीय बाजार से वापस ले लिया था। वहीं अब कार्निवल का नया मॉडल कई अपडेट के साथ मार्केट में आने के लिए तैयार है। kiacarnival का लेटेस्ट जनरेशन मॉडल कई एडवांस्ड फीचर्स से लैस होने वाला है। इस नई एमपीवी की सेकंड रो लग्जरी और पावर्ड सीट्स से लैस मिलने वाली है, जिसमें वेंटिलेशन के फीचर के साथ ही लेग सपोर्ट भी होगा। गाड़ी में केवल एक टच से ही स्लाइड होकर दरवाजे खुल जाएँगे। गाड़ी में डुअल इलेक्ट्रिक सनरूफ भी लगाया गया है। kiacarnival में 12 स्पीकर का साउंड सिस्टम दिया जा रहा है। गाड़ी में पेनरोमिक कर्व्ड डिस्प्ले दी जाएगी, जिसमें 12.3 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम लगा होगा और 12.3 इंच का ही डिजिटल कंसोल भी दिया जाएगा। गाड़ी में लोगों की सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए 23 ऑटोनॉमस फीचर्स के साथ लेवल टू एडस भी लगाकर दिया जा रहा है। किया इंडिया ने अभी इस कार के इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में कोई खुलासा नहीं किया है, लेकिन इस एमपीवी में 2.2 लीटर डीजल इंजन के मिलने की उम्मीद की जा सकती है, जिसमें साथ एक ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन भी जुड़ा मिल सकता है। ये नई कार्निवल दुनिया भर में 3.5 लीटर वी सिक्स और 1.6 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन के ऑप्शन के साथ मौजूद है। kiacarnival के इस न्यू जनरेशन मॉडल की कीमत पिछले मॉडल की तुलना में लगभग दोगुनी हो सकती है। साल 2020 में लॉन्च हुई कार्निवल की एक्स शोरूम प्राइस चौबीस दशमलव नौ पाँच लाख रुपये थी। वहीं अब ये नया मॉडल करीब 50 लाख रुपए की एक्स शोरूम प्राइस के साथ आ सकता है। इसके पीछे की वजह है कि ये कार पूरी तरह से विदेश में बनकर ही तैयार हुई है।